दोस्तों, आज का ये जो वीडियो है ये ऑलरेडी हमारे चैनल पे अपलोडेड है, पर उस वीडियो में सिर्फ walkthrough दिखाया गया था। पर आज के वीडियो में दोस्तों मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कि इस घर के जो है वो मेजरमेंट किस तरह से है, साइजेस क्या है और इस घर बनाने के लिए कितना खर्च आया है, और तो और यहाँ पर कलर का सिलेक्शन किस तरह से किया गया है, और तो और टाइल का जो सिलेक्शन है वो किस हिसाब से किया गया है। और कुछ ऐसी भी बातें हैं दोस्तों, जब आप अपना घर बनाएंगे तो इससे आपको जरूर फायदा मिलेगा। तो इसीलिए वीडियो को पूरा जरूर देखें और अगर आप लोग इस चैनल पे नए आए हो दोस्तों तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं दोस्तों आउटर आउटर मेजरमेंट की, तो इस घर का साइज है 30 बाई 30, यानी कि 900 square feet जो है दोस्तों ये ग्राउंड में बना है और ये east face घर है। और टोटल बिल्टअप एरिया अगर हम कैलकुलेट करते हैं तो 1000 square feet तक ये जो घर है ये आ जाता है। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं दोस्तों कॉस्ट की, तो दो साल पहले इस घर को बनाया गया था, तो लगभग इसे बनाने का खर्च जो है 12 से लेकर 13 लाख रुपए तक आ गया था। तो अगर हम बात करते हैं दोस्तों आज की सिचुएशन की, तो अगर आप आज ऐसा 1000 square feet वाला घर बनवाना चाहते हैं तो आपको कम से कम बजट जो है 14 से लेकर 15 लाख रुपए तक रखना चाहिए, क्योंकि इससे होगा ये दोस्तों कि आप जो है पूरा घर जो है वो कंप्लीट कर पाओगे। यानी कि ये जो घर है दोस्तों ये पूरा पेंट के साथ कंप्लीट किया गया है, सभी चीजें जो है दोस्तों वो कंप्लीट इस घर में की गई थी। और एक चीज यहाँ पर इंपॉर्टेंट ये है दोस्तों, ये जो पूरा घर आप देख रहे हैं ये पूरा आरसीसी स्ट्रक्चर है, यानी कि यहाँ पर कॉलम और बीम इनका इस्तेमाल किया गया है। और जो वॉल की थिकनेस है, सभी वॉल की थिकनेस 6 इंच है, यानी कि अंदरूनी और बाहरी दोनों वॉल जो है वो 6 इंची वॉल का इस्तेमाल करते हुए इस घर को बनाया गया है। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं दोस्तों पोर्च की, तो यहाँ पर आप जैसा कि देख रहे हो जनरली जो पोर्च होते हैं वो थोड़े से बड़े होते हैं, पर यहाँ पर जगह की रिक्वायरमेंट अनुसार और उनकी थोड़ी सी जगह जो है साइड में होने की वजह से यहाँ पर पोर्च का साइज जो है उसे छोटा लिया गया है। यानी कि इस पोर्च का साइज है दोस्तों साढ़े चार फीट बाय पंद्रह फीट, तो ये इस पोर्च का साइज आ जाता है। और ये जो ओटा है इसके नीचे ही एग्जैक्ट जो है वो पानी की टंकी बनाई गई है 4000 लीटर की। और यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं कि वॉल पे जो है वो टाइल का इस्तेमाल किया गया है। और जब हम अंदर आते हैं दोस्तों तो अंदर आने से सबसे पहले हमें जो चीज दिखती है वो आ जाता है हमारा मेन डोर, जिसका की साइज है साढ़े तीन फीट बाय सात फीट। अब ये जो डोर देख रहे हो दोस्तों ये सागवान डोर है, जो कि मेन डोर के लिए इस्तेमाल किया गया था। इसके अलावा दोस्तों सागवान के अलावा भी आपके पास लैमिनेट डोर का भी ऑप्शन होता है। तो अगर हम अंदर आते हैं दोस्तों, सबसे पहले अगर हम हॉल में आते हैं तो हॉल का साइज जो है वो है पंद्रह फीट पांच इंच बाय तेरह फीट। ये हो गया हमारा हॉल। अब यहाँ पर आप हॉल के साथ देख सकते हैं यहाँ पर फॉल सीलिंग का इस्तेमाल किया गया है, जो कि दिखने में अच्छा दिखता है। अगेन दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करते हैं कलर की, तो यहाँ पर लाइट कलर का इस्तेमाल किया गया है। हालांकि यहाँ पर जो अगर हम बात करते हैं दोस्तों टाइल की, तो यहाँ पर हॉल में ग्लॉसी फिनिश टाइल का इस्तेमाल किया गया है, जो कि दिखने में अच्छी दिखती है, जिससे कि पीओपी का रिफ्लेक्शन भी होता है। और तो और जैसे कि आप देख रहे हो दोस्तों यहाँ पर जो लाइट का रिफ्लेक्शन है वो सही से हो पाता है। तो दोस्तों ये तो हो गई आपके हॉल की बात। अगर हम यहाँ से दोस्तों एंट्री करते हैं तो एंट्री हमारी आ जाती है हमारे किचन के तरफ। सबसे पहले तो जीना दिखाई देता है, पर आगे अगर हम आते हैं तो आ जाता है हमारा किचन। तो किचन का साइज है दोस्तों तेरह फीट नौ इंच बाय दस फीट नौ इंच।
पर यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, इसका साइज़ भले ही मैंने कम बताया है, पर दिखने में ये बड़ा दिख रहा है। क्योंकि होता यह है दोस्तों, जो जीने का आधा पोर्शन है, वो किचन में एड ऑन हो गया है। इस वजह से किचन का साइज़ जो है वो बड़ा दिख रहा है। तो ये एक चीज़ की गई है दोस्तों, जिससे कि किचन का साइज़ ऑटोमेटिकली बड़ा दिख सकता है। और दूसरी चीज़ यहाँ पर ये आ जाती है, किचन जो है वो एल शेप लिया गया है। किचन रैक जो है वो कड़प्पा की एक दी गई है। और जो लॉफ्ट है दोस्तों, वो यहाँ पर दो लॉफ्ट दिए गए हैं, एक लेफ़्ट साइड में और एक राइट साइड में। जनरली जो किचन में लॉफ्ट दिए जाते हैं, वो एल शेप दिए जाते हैं, पर यहाँ पर जो है बैक का पोर्शन जो है, वहाँ पर वॉल ही नहीं है। तो इस वजह से दोनों साइड में जो है वो लॉफ्ट आ चुके हैं। और जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर किचन ट्रॉली का इस्तेमाल किया गया है। जीने की तरफ़ हम वापस से आएँगे दोस्तों। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं दोस्तों बेडरूम की तो पहला बेडरूम जो है दोस्तों, उसका साइज़ है दस फीट दस इंच बाय दस फीट छह इंच। और किचन में जैसे कि आपने देखा दोस्तों, किचन में जो है वो मैट फिनिश टाइल का इस्तेमाल किया गया है, जिससे कि यहाँ पर जल्दी धूल के या फिर अदर दाग जो होते हैं वो दिखाई न दे और स्लिपरी सरफेस नहीं होता अगर आप मैट फिनिश टाइल लगवाते हैं तो। इस बेडरूम में जैसे कि आप देख रहे हैं दोस्तों, एक वॉल जो है वो डार्क की गई है और बाकी तीन वॉल जो है उनको जो है वो लाइट कलर दिया गया है। और जो टाइल आती है दोस्तों, उस टाइल के लिए मैट फिनिश टाइल का इस्तेमाल किया गया है। हालाँकि किचन में जो टाइल थी दोस्तों, वो वुडन फिनिश थी और यहाँ पर आप देख रहे हो कि सफ़ेद कलर की जो है वो मैट फिनिश टाइल का इस्तेमाल किया गया है। और जो वॉल डार्क की गई है दोस्तों, उसमें किसी भी प्रकार की ओपनिंग नहीं आती, यानी कि या ना तो खिड़की आ रही है, ना तो डोर आ रहा है। ऐसी प्लेन वॉल जो है उसका चुनाव आपको करना है, जिससे कि वो वॉल जो है वो दिखने में अच्छी दिखती है दोस्तों। यहाँ पर आप अपने फ्रेम्स लगा सकते हैं या फिर अदर चीजें भी वहाँ पर कर सकते हैं। और अगर हम बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर ओपनिंग की, तो ओपनिंग यहाँ पर तीन बाय चार और चार बाय चार की विंडोज दी गई है। और यहाँ पर आते ही जब हम एंट्री करते हैं दोस्तों, तो ऊपर की तरफ एक लॉक दिया गया है, जिसके ऊपर जो है आप सामान रख सकते हो। और अगर हम बात करते हैं दोस्तों दूसरे बेडरूम की, तो दूसरे बेडरूम का भी सेम मेजरमेंट है, 10 फीट 10 इंच बाय 10 फीट 6 इंच। तो ये हो गया दोस्तों दूसरे बेडरूम का मेजरमेंट। और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं एक वॉल जो है उसे डार्क किया गया है और तीनों जो वॉल है दोस्तों उन्हें लाइट कलर में पेंट किया गया है। अब यहाँ पर जो लाइट कलर है उसका नाम है पर्ल व्हाइट। और यहाँ पर भी दो विंडोज दी गई है और जो लॉफ्ट है दोस्तों वो एक्चुअल में डोर के ऊपर दिया गया है। और जो बेडरूम्स की ओपनिंग है दोस्तों उसका साइज है तीन फीट बाय सात फीट तक। और अगर हम बात करते हैं दोस्तों बाथरूम की, तो बाथरूम का साइज है सात फीट बाय साढ़े तीन फीट और बॉटम में जो टाइल लगाई गई है वो लगाई गई है एंटी स्किड और जो ऊपर तक टाइल लगाई गई है दोस्तों वो सात फीट तक लगाई गई है। यहाँ पर आप जो है वो पूरे स्लैब लेवल तक लगा सकते हैं, पर आपको मिनिमम जो है सात फीट तक अगर आप लगवा लेते हैं तो ये दिखने में अच्छा दिखता है। उसी तरह से दोस्तों जो आपका किचन है वहां पर भी आपको स्लैब लेवल तक जो है वो टाइल लगवा लेनी है। और यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं शावर और मिक्सर। उसके बाद में अगर हम बात करते हैं दोस्तों टॉयलेट की, तो टॉयलेट में यहाँ पर एक कॉमन टॉयलेट, इसका की साइज है तीन फीट बाय चार फीट, तो ये एक टॉयलेट इस्तेमाल किया गया है यहाँ पर। और दूसरा यहाँ पर ये जो टॉयलेट आप देख रहे हैं दोस्तों ये बेडरूम से अटैच है। ये एक्चुअल में प्री प्लान नहीं था, ये ये जैसे साइड पर काम चल रहा था उसी हिसाब से कस्टमर के रिक्वायरमेंट अनुसार जगह पर ही बना दिया गया है। तो इस वजह से इसका ओपनिंग जो है वो बाहर की तरफ है। यहाँ पर कमोड का इस्तेमाल किया गया है। हाल फिलहाल में होता यह है दोस्तों कि बेडरूम में एक टॉयलेट अटैच चाहिए ही होता है, क्योंकि कभी कभी घर में बड़े बुजुर्ग लोग होते हैं तो उन्हें इसे इस्तेमाल करने में आसानी होती है। तो ये तो हो गया दोस्तों टॉयलेट की बात। अगर हम बात करते हैं जीने की, तो जीने के जो स्टेप है दोस्तों वहां पर ग्रेनाइट का इस्तेमाल किया गया है। और जैसे कि आप देख सकते हो, हालांकि जो रीलिंग आप यहाँ पर देख रहे हैं इसे जो है थोड़ा सा आउटर साइड में बिठाया गया है, जिससे कि जो विड्थ है वो मिल सके। एक्चुअल में इस जीने की जो स्टेप की विड्थ है वो हम जनरल लेते हैं तीन फीट, पर यहाँ पर जो विड्थ है दोस्तों वो दो फीट छह इंच ली गई है, यानी कि रेगुलर से छह इंच कम ली गई है। इस वजह से जो रेलिंग है दोस्तों उसे आउटर साइड में बिठाया गया है, जिससे कि आपको ऊपर आने जाने में ज्यादा दिक्कत ना हो। और ऊपर जो टावर है उसे भी स्लैब डलवाया गया है और जो ऊपर की वाटरप्रूफिंग है उसे आईपीएस वाटरप्रूफिंग में किया गया है। आगे चल के दोस्तों एक दो साल बाद जो है इसकी ऊपरी मंजिल बन जाएगी, तो इस वजह से दोस्तों यहाँ पर आईपीएस वाटरप्रूफिंग का इस्तेमाल किया गया है। तो मैं आशा करता हूँ दोस्तों कि आपको ये वीडियो पसंद आ गई होगी और इसमें जो चीजें बताई गई है तो इन चीजों से भी आपको कुछ चीजें जो है वो पता चल पाएगी। और यहाँ पर पीओपी के साथ एक चीज गलत ये हो गई दोस्तों कि इस पीओपी में जो है थोड़े से ज्यादा कलर हो गए हैं। यहाँ पर अगर एक से एक या फिर दो कलर होते तो ये पीओपी दिखने में बहुत ज्यादा अच्छी दिखती, पर यहाँ पर दो से ज्यादा जब कलर हो जाते हैं दोस्तों तो एक्चुअल में पीओपी का लुक जो है थोड़ा सा खराब हो जाता है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए। और हाँ, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो कैसे चलेगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। और अगर आपके कोई सवाल या फिर सुझाव हो तो जरूर कमेंट कीजिए। तो मैं मिलूंगा आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और दोस्तों अगर आपका बजट जो है चौदह से लेके पंद्रह लाख रुपए तक है तो डेफिनेटली आप जो है आज की सिचुएशन में ऐसा मकान बना सकते हो। हालांकि ये डिपेंड करता है कि आपके एरिया अनुसार मटेरियल के रेट वगैरह क्या है, पर एक लमसम अंदाज अगर आपको चाहिए तो आप उस हिसाब से कर सकते हो।